नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी के लिए फिर से एक रहस्यमयी जानकारी लेकर के आया हूं। जी हां दोस्तों, जैसा कि आप सभी को मालूम है कि मैं अपने चैनल के माध्यम से आप सभी को दिव्य जड़ी बूटी तथा कई तांत्रिक साधनाएं एवं कई तांत्रिक आयुर्वेदिक उपाय लेकर के आता रहता हूं। तो दोस्तों, मैं फिर से एक ऐसा ही चमत्कारी उपाय लेकर के आया हूं जिसके द्वारा हम बहुत सारी समस्याओं का, घर की परेशानियों का निवारण कर सकते हैं, साथ ही साथ दिव्य उपाय करके अपने जीवन को सुखमय बना सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, आज हम बात करेंगे जादुई गिरगिट के बारे में। जी हाँ दोस्तों, बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने गिरगिट को देखा होगा लेकिन उसके जादुई लाभ के बारे में नहीं जानते होंगे। जी हाँ दोस्तों, गिरगिट के अंदर कुछ ऐसी दिव्य शक्तियाँ पाई जाती हैं जो कि दोस्तों उसको सभी जीवों से अलग बनाता है। जी हाँ दोस्तों, दोस्तों गिरगिट पूरे दुनिया में जो है बहुत ही ज़्यादा पाया जाता है और साथ ही साथ इस गिरगिट में एक अद्भुत क्षमता एवं शक्ति होती है जिसके कारण दोस्तों यह अपने शिकार को आसानी से दबोच लेता है। मित्रों, जब गिरगिट अपने शिकार को पकड़ता है तो दोस्तों गिरगिट अपने शिकार को पकड़ने के लिए, यानी किसी भी कीड़े मकोड़े को पकड़ने के लिए अपनी जीभ को कम से कम 12 से ज़्यादा इंच तक बाहर निकाल करके अपने शिकार को झपट सकता है। दोस्तों, यह जो गिरगिट होता है पूरी दुनिया में कई प्रजाति का पाया जाता है, यानी कि इसकी कई प्रजातियां हैं और दोस्तों अलग-अलग रंगों में, अलग-अलग क्षेत्र के, अलग-अलग देशों में वहाँ के पर्यावरण के अनुसार पाया जाता है। मित्रों, गिरगिट आपको आसानी से कहीं पर भी मिल जाएगा, लेकिन दोस्तों अब तो यह गिरगिट लुप्त होने की कगार पर भी है। दोस्तों, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो गिरगिट को मार देते हैं अपने स्वार्थ के लिए और असुरी सिद्धि के लिए। तो दोस्तों, मैं उन सभी से कहना चाहूँगा कि कभी भी आपको किसी भी जीव की हत्या नहीं करनी चाहिए, महापाप है। दोस्तों, हमारा कोई भी अधिकार नहीं है हम किसी जीव की हत्या करें। मित्रों, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो असुरी सिद्धियां के लिए, जी हाँ दोस्तों, कुछ सिद्धियां ऐसी होती हैं जिनको हम असुरी सिद्धि कहते हैं। दोस्तों, उसको प्राप्त करने के लिए दोस्त कई लोग ऐसे हैं कि जो है उन जीवों की हत्या कर देते हैं, जो कि गलत है। लेकिन दोस्तों, जो हम आपको इस वीडियो में जो आपको तांत्रिक उपाय बताएंगे, जो दिव्य उपाय बताएंगे, वो सबसे अलग होगा। दोस्तों, आपको क्या करना है कि सबसे पहले आपको जो है एक ऐसी जगह तलाश करनी है जहां पर आपको गिरगिट दिखे। ध्यान से सुने दोस्तों मेरी बात को। दोस्तों, मैं आपको जो भी उपाय बताऊंगा, जादुई रहस्यमयी गिरगिट से जुड़े कुछ चमत्कारी उपाय बताऊंगा जो आपके बहुत काम आने वाले हैं। तो दोस्तों, सभी लोग ध्यान से इस वीडियो को सुने। तो दोस्तों, आपको क्या करना है कि एक एकांत जगह ढूंढनी है, ठीक है, जहां लोग कम आते जाते हों या फिर आते जाते ही ना हों। वहां पर आपको देखना एक जगह या पार्क हो या फिर कोई सुनसान जगह हो, ठीक है, एकांत हो मतलब। तो दोस्तों आपको क्या करना है, जहां गिरगिट बैठा हो, ध्यान रखें एकांत जगह में जहां गिरगिट अपने शिकार को पकड़े जा या फिर वहां रहता हो, तो आपको क्या करना है, उस जगह को ढूंढना है जहां पर आपको गिरगिट दिखे। पार्क में मिल जाएगा आपको, झाड़ी के नीचे मिल जाएगा, किसी पेड़ के ऊपर बैठा मिल जाएगा। आपको क्या करना है, गिरगिट को पहले खोजना है और फिर दोस्तों आपको यह उपाय जो मैं बताऊंगा बुधवार, रविवार तथा शनिवार वाले दिन करना है, ठीक है। तो दोस्तों आपको जो है सबसे पहले गिरगिट को खोजना है, ठीक है, और डरना नहीं है, बड़े ही प्यार से और सावधानी से करें, ठीक है। तो दोस्तों आपको क्या करना है कि जहां आपको गिरगिट दिखे तो उसके पीछे लग जाना है। जी हाँ दोस्तों, उसका घोंसला ढूंढना है। जी हाँ दोस्तों, गिरगिट का आपको घर ढूंढना है जहां पर वो रहता है। दोस्तों ध्यान रखें, आपको मादा गिरगिट को ही खोजना है। लेकिन अब आपको पता कैसे चलेगा कि मादा है या नर है? तो दोस्तों आप जो ऐसा करिएगा कि आप जो है कोई सा भी गिरगिट मिले आप उस आपको उसका पीछा करना है, ठीक है। आपको पह, मतलब आपको पहचानना थोड़ा मुश्किल हो जाएगा। तो आप सभी क्या करना कि कोई भी गिरगिट अगर आपको मिल जाए उसका पीछा करना है, जहां पार्क में रहता हो वो, जहां जहां पर वह अपना शिकार करने आए। तो आपको गिरगिट को खोजना है पहले, और खोजने के बाद उसके पीछे लगना है और देखना है कि वह रहता कहाँ है और शिकार करके कहाँ लेकर के जाता है। आपको वहीं पर बैठे रहना है दोस्तों, ध्यान रखें। अगर आपको कुछ पाना है तो आपको थोड़ा बहुत टाइम देना पड़ेगा इस चीज़ में, ध्यान रखना इस चीज़ को। तो दोस्तों आपको क्या करना है, पहले जो है आपको उसका घोंसला ढूंढना है, यानी उसका जो है घर गिरगिट का। जैसे ही आपको उसका घर मिल जाए तो दोस्तों आपको खोज लेना है और वहाँ से आ जाना है। फिर आपको अगले बुधवार या रविवार या शनिवार को जाना है उसी जगह में, जब गिरगिट ना हो उस स्थान पर, या उसके अंडे हों, बच्चे हों, कुछ भी हो। तो दोस्तों आपको क्या करना है कि आपको दोस्तों एक पत्थर लेकर के जाना है। कौन सा? काला पत्थर। ध्यान रखें, काला पत्थर लेकर जाना है आपको, एकदम काला होना चाहिए पत्थर। आपको बालू में मिल जाएगा, आप खोज लीजिएगा, आपको यहाँ वहाँ पड़े मिल जाएंगे, ठीक है। आ, या फिर दोस्तों जो बालू ईंटों का काम करते हैं ना, तो वहाँ पर भी आपको छोटा छोटा रंगीन पत्थर मिल जाएगा। या फिर दोस्तों जो जो लोग मछली पालते हैं ना, उनके पास भी छोटे छोटे रंगीन पत्थर मिल जाते हैं। तो आपको एकदम काला रंगीन पत्थर लेना है, एकदम पूरा काला होना चाहिए, ठीक है। और उस पत्थर को आप काला पत्थर लेना छोटा सा, ठीक है, एकदम दोस्तों, ताकि आपको जो है आसानी हो उसके घोंसले में, उसके घर में रखने में, ठीक है। तो दोस्तों आपको क्या करना है कि छोटा सा पत्थर लेना है एकदम, जैसे दोस्तों वो होता है ना एकदम चना, जो सफ़ेद चना होता है ना बड़ा वाला, उतना उतना बड़ा आपको एक काला पत्थर लेना है और गिरगिट के घोंसले में जा करके रख देना है। ध्यान रखें, जब गिरगिट अपने शिकार पे गया हो, अगर गिरगिट अपने घोंसले में हो तब उस समय काले पत्थर को ना डालें, बुधवार वाले दिन या शनिवार वाले दिन या फिर रविवार वाले दिन, यानी कि यह उपाय आपको इसी दिन करना है, ठीक है। और जब वह गिरगिट अपने घोंसले से बाहर निकले, आपको वेट कर लेना है, अगर घोंसले में है तो आपको वेट करना है कब जाए, और जब दोस्तों वह चला जाए तब आपको जो है गिरगिट के घर में जो है आपको वह काला पत्थर डाल देना है। अंडे होंगे, बच्चे होंगे, कुछ भी नहीं होगा, तो आपको केवल और केवल उस काले पत्थर को वहाँ डाल देना है बीचों बीच, ठीक है, और ढक देना है। और दोस्तों आपको क्या करना है कि आपको जो है अगले बुधवार को, जी हाँ दोस्तों, आपको अगले बुधवार को, जैसे कि आपने इस बुधवार को यह उपाय किया तो अगले बुधवार को उस काले पत्थर को उठाना है। ध्यान रखें कि यह सब करते हुए आपको गिरगिट ना देखे, बड़े ही सावधानी से करना है और कोई व्यक्ति भी ना देखे। तो आपको क्या करना है कि उस काले पत्थर को ले जा कर के गिरगिट के घर में डाल देना है इस इस बुधवार को, और अगले बुधवार को आपको उस काले पत्थर को बड़े सावधानी से, अगर बच्चे हों या अंडे हों, उसके एकदम चिमटी से किसी पकड़ के उस काले पत्थर को एक कागज़ पे रख करके लाइए। और दोस्तों उसको जो है आपको पहले क्या करना है, नॉर्मल पानी से धोना है। नॉर्मल पानी के धोने के बाद फिर आपको जो है दोस्तों गंगा जल से धोना है। गंगा जल से धोने के बाद आपको क्या करना है दोस्तों कि उस काले पत्थर को एक प्लेट में रख करके, ठीक है, उस पे जो है कपूर और सिंदूर और लौंग चढ़ा देना है, ठीक है। बुधवार को यह उपाय करना दोस्तों, ध्यान रखें। और जब आप यह उपाय करेंगे तो दोस्तों आप किसी भी टाइम करें, आप किसी भी समय करिए, लेकिन दोस्तों ध्यान रखें कि कोई देखे ना यह सब करते हुए। इसमें दोस्तों कोई भी मुहूर्त का वो नहीं है, कोई झंझट नहीं है। आपको दोस्तों इतना ध्यान रखना है कि आपको कोई देखे ना, ठीक है, इस चीज़ का विशेष ध्यान रखें, एकांत में करना है, ठीक है। तो दोस्तों इसके बाद आपको क्या करना है कि काले पत्थर में जब आप जो है सिंदूर लगा देंगे और जो है कपूर, ठीक है दोस्तों, इसके बाद जो उसमें यह सब करने के बाद और लौंग चढ़ाने के बाद दोस्तों उस काले पत्थर उस, उस काले पत्थर को आपको जो है अगरबत्ती जला करके दिखानी है और बोलना है कि हे अदृश्य शक्ति, हे गिरगिट के अदृश्य शक्ति, कृपा करके जो है आप मेरा कारज सिद्ध करें, ठीक है दोस्तों, आपको ऐसे बोलना है, ठीक है। और दोस्तों मैं आपको एक मंत्र दे रहा हूँ जो कि आपको यह केवल और केवल एकांत में सात बार बोलना, ज़्यादा नहीं सात बार, ठीक है। तो मंत्र है दोस्तों, आपको ऐसे बोलना है, गिरगिट अदृश्य शक्ति आगच्छ आगच्छ स्वाहा। गिरगिट आदर्श शक्ति आगच्छ आगच्छ स्वाहा। यह मंत्र बोलना है सात बार, ठीक है। और इसके बाद दोस्तों आपको जो है अगरबत्ती दिखानी है, उस काले पत्थर को प्रणाम करना है, हाथ जोड़ना है कि हे अदृश्य शक्ति मेरा कार्य सिद्ध करें और मुझे जो है एक ऐसी शक्ति दें जिससे कि मैं समस्त समस्याओं का निवारण हो, मेरे घर में सुख समृद्धि बनी रहे। इसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है कि कुछ नहीं करना, बस और केवल उस काले पत्थर को फिर आपको जो है एक चांदी की अंगूठी बनवानी है और इसी काले पत्थर को नंग के रूप में उस अंगूठी में आपको जो है जड़वा लेना है। अगर आप चांदी की अंगूठी नहीं ले सकते तो आप जो है दोस्तों चांदी की ताबीज में इस काले पत्थर को भर करके गले में धारण कर लीजिए। धारण करने के बाद दोस्तों आप देखेंगे कि आप के जितने भी काम होंगे दोस्तों, जैसे ही आप गले में इस दिव्य ताबीज को धारण करेंगे तो दोस्तों आपके सारे काम बनने लग जाएंगे। दोस्तों कोई बीमारी आपको छुएगी नहीं। दोस्तों कभी भी आपको भूत प्रेत की समस्या नहीं परेशान करेगी। जी हाँ दोस्तों, और दूसरी बात दोस्तों, एक बात और कि अगर आप इस काले पत्थर को काले कपड़े में बांध करके, जी हाँ दोस्तों, अगर आप इस काले पत्थर को काले कपड़े में बांध करके अगर किसी छोटे बच्चे के गले में या किसी किसी भी व्यक्ति के या भी किस, किसी स्त्री के गले में या के हाथ में बांध देते हैं दोस्तों, कभी भी बुरी से बुरी नज़र नहीं लगेगी। जी हाँ दोस्तों, कभी भी बुरी से बुरी नज़र नहीं लगेगी, कोई भी नकारात्मक शक्ति आपके ऊपर प्रभाव नहीं दिखा पाएगी। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि मैंने बताया वैसा ही करना है, ठीक है दोस्तों। आप इसका जो है दो तरह से प्रयोग कर सकते हैं, जैसा मैंने बताया ताबीज में, अंगूठी में जड़वा करके पहन सकते हैं। इससे आपके क्या होंगे कि दोस्तों आपके जो ग्रह हैं, जो ग्रह दोष हैं वह ठीक होंगे। आपको तो पता है दोस्तों, इंसान को सबसे ज़्यादा अगर परेशान करता है ग्रह दोष हो गया, नकारात्मक शक्तियां हो गई, और तो और दोस्तों उसके जो दोस्तों घर में जो आसपास के जो लोग हैं वो परेशान करते हैं। तो दोस्तों इससे क्या होगा कि इसके प्रभाव से सभी लोग वशीभूत हो जाएंगे, आकर्षित हो जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, साथ ही साथ दोस्तों आपको कभी भी बुरी नज़र लग ही नहीं सकती, आपके घर में भी नहीं लगेगी। दोस्तों मैंने कई बार देखा, कईयों की इतनी खतरनाक बुरी नज़र लग जाती है कि दोस्तों पत्थर भी फूट जाता है बुरी नज़र से, शीशा तक चटक जाता है बुरी नज़र से दोस्तों। तो दोस्तों आप जो इस तरह से इसका प्रयोग कर सकते हैं। और दोस्तों अगर आपको जो है दोस्तों पैसे की कमी है तो दोस्तों आपको क्या करना है कि उसी काले पत्थर को लाल कपड़े में, ध्यान रखें सूती के लाल कपड़े में बांध करके जो है आपको अपने तिजोरी में रखना है। कहाँ रखना है? तिजोरी में, या फिर दोस्तों अपने अपने पर्स में रखना है, या फिर आप अपने गले में धारण करना है ताबीज में भर करके। तो दोस्तों अपार सुख समृद्धि की प्राप्ति होगी। ठीक है दोस्तों, लेकिन ध्यान रखिए, जब भी आप यह चीज़ कर लेंगे तो ध्यान रखें दोस्तों, यह चीज़ तभी प्रयोग प्रयोग होंगी, तभी काम करेंगी जब आप कभी किसी के साथ छल कपट नहीं करोगे, झूठ नहीं बोलोगे, किसी के साथ अन्याय नहीं करोगे, या फिर दोस्तों आप किसी को छल कपट नहीं करोगे या किसी को लूटोगे नहीं, झूठ नहीं बोलोगे और जो है पाप से दूर रहोगे, तभी यह चीज़ें काम करेंगी, अन्यथा ऐसे कार्य नहीं करेगी। दोस्तों इस चीज़ का ध्यान रखें। बहुत सारे लोग हैं ऐसे जो कहते हैं भैया यह काम नहीं करती, तो भैया काम करेगी, लेकिन आपको खुद ना खुद प्रैक्टिकल करना पड़ेगा, प्रयोग करना पड़ेगा, तभी ऐसा होगा, अन्यथा ऐसे बिल्कुल नहीं हो सकता है। तो जो भी आपके सवाल हो हमसे पूछिएगा। तब तक के लिए नमस्कार।